असलाम वालेकों वेलकम नो माई चैनल माई नेम इस ताहिर दात और स्मार्टफोन की दुनिया में हर रोज कोई नए फीचर आता रहता है लेकिन बहुत ही कम्पनी एक ग्राउंड ब्रेकिंग फीचर को इंडिड्यूस कर आती है और इस दफ़र ये काम किया है शाओमी ने मै कर रहा हूं अन्डर इस्पले सेल्फी केमरा सेंसर की गें उप्रसिक नुक्तिकी को तेक्नौलेजी आपको वालेगा अंडर इस्पले केमरा सेंसर बिल्कुल केमरा होगा वो डिस्प्ले के नीचे होगा और यह शाओमी की तरफ से एक बहुत ही ग्राउंड ब्रेकिंग फीचर है जो के इन्हों ने सैमसंग ओपो और वीवो जैसी कंपनी से पहले इंडिडियूस कर आया उसका डेमो आ चुका है मैं आपको जाहरे दिखा दिया होगा औ मास प्रोडक्शन के लिए तो इसका मतलब नेक्स्टियर जो मी 11 की सीरीज आने वाली है उसमें आपको फीचर देखने को मिल सकता है अगर आपने हम तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें मैं चैनल के ओपर टेक्नोलीजी स चोटा किया गया जाहर है अवाम को फुल स्क्रीन चाहिए थी और कंपनी यही कोशिच में लगी भी थी किसी तरीके से इस नौच को खातम करके सिर्फ पूरे एक स्क्रीन दी जाए तो कुछ कंपनी ने मोटराइस केमरा लगा है जो केमरा पोप ओके निकलता था और पर फुल स्क्रीन डिस्प्लेई और उसमें सिफ केमरा कट आउट बहुत ही जी मिल जाता है लेकिन अपको अभी भी वही नौच दे रहा है जो 2017 में दे रहा था 2020 में वही नौच है और जो आइफोन त्वेल आने वाला है उसके अंदर भी वही सेम नौच है ऐसा क्यों है ख जब मैं उस वीडियो का अप्लोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके यह जो शौमी का अंदर डिस्प्ले केमरा है यह तर्ड जनरेशन है इसका फर्ड जनरेशन हमने पीछे 2019 में देख लिया था जब शौमी ने पहली दफा अनौन्स किया था कि हम अंदर ड उसके पीचे से कैमरा लगा हुआ है तो बीच में कुछ ने कुछ लेर जे तो उसके इमेशी कॉलिटी अची नहीं आ रही थी लेकिन जो अब शामी ने डेमो दिया है यह तर्ड जनरेशन है और उससे काफी बेटर है इसकी इमेश कॉलिटी है वह बिलकुल आपको आपको चल सकता है LCD पर नहीं चल सकता क्योंकि जो अलेट डिस्प्लेइज होते हैं उसके अंदर हर पिक्सल की अपनी अपनी अलग लाइट होती है और यह कहते हैं कि जहां पर कैमरा लगा हुआ है उस वाली जो LCD का पार्ट है जब कैमरा ओन होता है तो उस पार्ट का पूरा इससा है वह ट्रांस्पेरेंट हो जाता है मतलब उसकी जो ट्रांस्पेरेंसी है विल्कुल कम किर दी जाती है जिसके वैसे पीचे से कैमरा मशीन लर्णिंग और जो भी इनकी टेक्नालोजी होती है उसके जरिये से पिच्चर ले सकता है खैर इस बारे में किसी दो वीडियो जाएगी आपके क्या खालात है इस अंडरेंट इस्पेर के बारे में और शामें के बाद कौन सी कंपनी होगी जो सबसे पहले इस चीज को इंट्रिडूस कराएगी सैमसंग वीवो या ओपो या कोई भी कंपनी तो उस बारे मुझे कॉमेंट सेक्शे में जरूर बताएं ब झालात है झालात है झालात है